Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे सिक्स स्टैंडर्ड का History Lesson No-3 The Harappan Civilization। तो इस लेसन में कुछ पॉइंट हम डिस्कस करने वाले हैं, जैसे कि Harappan civilization, housing and town planning की हड़प्पन सिविलाइजेशन में हाउसेस किस तरीके के थे या फिर उनका टाउन प्लान किस तरीके का था, सील्स एंड पॉट्स कौन से यूज़ किए जाते थे, the great bath, life in the Harappan civilization, trade, reasons for decline. तो ये सारी जो पॉइंट्स है यहाँ पे हम इस लेसन में डिस्कस करने वाले हैं। तो लेसन को स्टार्ट करने से पहले स्टूडेंट, अगर आपने अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आपको चैनल पे प्लेलिस्ट मिलेगा जिसमें आपको सिक्स स्टैंडर्ड के history, civics, geography, science, maths और इंग्लिश के भी वीडियोज़ मिलेंगे, तो उनको भी ज़रूर देखिए। तो चलिए लेसन को अभी हम स्टार्ट करते हैं कि हड़प्पन सिविलाइजेशन कहाँ पे स्टार्ट हुआ या फिर ग्रो हुआ था। Archaeological excavation first began in 1921 CE at Harappa in the Punjab on the bank of the river Ravi. तो आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन का मीनिंग होता है पुरातात्विक जो उत्खनन होता है, मीन्स ऐसे कोई जगह या फिर एरिया होता है कि जहाँ पे जाके खुदाई की जाती है और फिर जो, अ, पुरातन चीज़ें होती है, पुराने ज़माने की जो चीज़ें होती है वो हमें मिलती है, तो उसे आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन कहा जाता है। तो ये 1921 सीई में, अ, किया गया था, जहाँ पे हड़प्पा जो कि पंजाब, अ, रिवर जो है रावी रिवर, वहाँ पे किया गया था। तो देखिए मैप दिया है तो आपको यहाँ पर भी समझ में आएगा। तो कहाँ पे है ये था यहाँ पे हड़प्पा, और ये कौन सी नदी है तो रि-, अ, रावी रिवर जो कि पंजाब में आती है, तो वहाँ पे किया गया था। That is how the civilization came to be known as Harappan civilization. It is also known as Indus civilization. तो इसको हड़प्पन सिविलाइजेशन भी कहा जाता है और इंडस सिविलाइजेशन इसके लिए कि जो सिंधु नदी है वहाँ पर ही यह हड़प्पन सिविलाइजेशन दिखा था, इसके लिए उसे नाम इंडस सिविलाइजेशन भी दिया गया है। तो इंडस नदी कहाँ पर है, देखिए ये जो आपको दिख रही है इंडस नदी, तो यही आगे जा रही है, तो जहाँ पे हड़प्पन सिविलाइजेशन हमें दिखाई देती है, जैसे कि आगे भी अगर आप देखोगे। और यहाँ पे मैप में हमें दिया हुआ है कि साइट्स ऑफ हड़प्पन सिविलाइजेशन जो है इंडेक्स में अगर आप देखेंगे तो जो राउंड आपको यहाँ पे दिया है ब्लैक कलर का डॉट, तो वो सारी जगह क्या है, हड़प्पन सिविलाइजेशन है। जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे ये जो सारे नाम आपको दिए हैं तो ये क्या है, हड़प्पन सिविलाइजेशन। तो ये पूरी जो नदी है, नदी के किनारे पे ये सिविलाइजेशन दिखा था। नेक्स्ट हम देखेंगे excavation were also carried out at Mohenjodaro, a place about 650 kilometre to the south of Harappa in the Indus valley. तो मोहनजोदड़ो जो है वहाँ पर भी एक्सकेवेशन किया गया था जहाँ पे हड़प्पन सिविलाइजेशन मिला है। तो कहाँ पे है देखिए मोहनजोदड़ो, अगर यहाँ पे देखेंगे ये है हड़प्पा, और यहाँ से अगर हम देखेंगे इंडस नदी के किनारे पे तो मोहनजोदड़ो हमें यहाँ पे दिखेगा कि जहाँ पे हड़प्पन सिविलाइजेशन दिखी थी।
There was a striking resemblance between the remains of structures and artifacts found at the two places. तो हम लोग कैसे बता सकते हैं कि हड़प्पन सिविलाइजेशन जो है हमें वहाँ पर दोनों जगह पे मिली? तो कुछ जो आर्टिफैक्ट्स होते हैं या फिर जो टूटे फूटे जो घर होते हैं या फिर कुछ स्ट्रक्चर्स या फिर जो रिमेन्स होते हैं, चाहे वो कुछ भी हो, तो उनसे अगर उनमें सिमिलरिटीज़ हमें अगर दिखाई देती है तो वो हमें समझ में आता है। Similar remains have been found at Dholavira, Lothal, Kalibangan and Daimabad etcetera. तो यहाँ पर भी सिमिलर रिमेन्स दिखे थे, जिससे हमें ये पता चलता है कि यहाँ पर भी हड़प्पन सिविलाइजेशन मिली थी। तो जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे अगर मैप में तो आपको ये चीज़ें जो नाम दिए हुए हैं तो वो दिखेंगे इस तरीके से। जो ब्लैक कलर का डॉट दिया है इसका मीनिंग क्या है, यहाँ पे सेम रिमेन्स मिले थे जो कि क्या थे, हड़प्पन सिविलाइजेशन इस जगह पे भी थे। तो बाकी के भी आप यहाँ पे ढूंढ सकते हो तो आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। तो देखिए कि किस तरीके से हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में हमें पता चला कि जो एग्जीबिशन होते हैं, जो उत्खनन किया जाता है और उसमें जो रिमेन्स मिलते हैं, चाहे वो घरों के हो, पॉट हो, ज्वेलरी हो या फिर जो भी आर्टिफैक्ट्स वगैरह होते हैं, उन्हें स्टडी करके फिर हमें उस समय के चीज़ों के बारे में पता चलता है, जैसे कि यहाँ पे हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में पता चला है। नेक्स्ट पेज पे देखेंगे, generally the same characteristic are seen all the places of Harappan civilization. तो जहाँ जहाँ पे हड़प्पन सिविलाइजेशन दिखा था वहाँ पे जो रिमेन्स मिले हैं या फिर चीज़ें मिले उनकी कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है, सेम थी। These include town planning, roads, construction of houses, drainage system, seals, pots and toys and burial customs. तो कौन सी चीज़ें सेम दिखी थी यहाँ पे कि टाउन जो टाउन का जो प्लानिंग होता है, किस तरीके से घर बनाए जाते हैं या फिर वहाँ के रोड्स हो, हाउसेस का कंस्ट्रक्शन, ड्रेनेज सिस्टम, ये सारी चीज़ें जो है हर जगह पे सेम थी। इसीलिए कहा जाता है कि हड़प्पन सिविलाइजेशन जो है उन जगह पे पाया गया था। नेक्स्ट आपको दिया है describe the structure of houses in your locality, can you tell me. आपको दिया है कि आपके लोकेलिटी के जो हाउसेस है उनका स्ट्रक्चर कैसे है वो आपको डिस्क्राइब करना है। Do they have a flat roof और टाइल स्लोपिंग रूफ, कि फ्लैट रूफ है या फिर स्लोपिंग रूफ होते हैं उस तरीके के। तो ये क्यों दिया है कि ऐसे जो चीज़ें होती है उनसे हमें पता चलता है कि कौन से समय में घर कैसे थे, लोगों ने किस तरीके के घर बनाए थे या फिर उस उस टाइम का एनवायरनमेंट कैसे था। ये सारी छोटी छोटी चीज़ें जो है हमें पता चलती है कि अगर आज के ज़माने में हम लोग रहते हैं तो हमारे हाउसेस कैसे हैं, तो उस टाइम के कैसे होंगे, तो ये सारे स्टडी किए जाते हैं। तो हम देखेंगे कि हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग किस तरीके का था हड़प्पन सिविलाइजेशन में। The houses and other structures in Harappan civilization were mainly built with baked bricks. कि मोस्टली जो हाउसेस बने थे या फिर जो भी स्ट्रक्चर्स उन्होंने बनाए थे वो किस तरीके से बनाए थे, बेक ब्रिक्स जो होते हैं, ईंटें जो होती है उनसे बनाए थे। In some places unbaked brick and stones were also use for construction. और कई जगह पे जो अनबेक ब्रिक्स होती है, कच्ची ईंटें जिसे हम कह सकते हैं, उनको भी यूज़ किया था और स्टोन्स जो होते हैं उनको भी कंस्ट्रक्शन के लिए यूज़ किया गया था। The houses had rooms built around a central courtyard. के हाउसेस किस तरीके से बनाए जाते थे, सेंट्रल कोर्ट यार्ड के around. The houses had wells, जो भी हाउसेस बनाए जाते थे उनके लिए वेल्स होती थी।
बाथरूम्स एंड टॉयलेट्स भी होते थे। There was an excellent drainage system in which baked earthen conduits were use की जो ड्रेनेज सिस्टम होती थी वहाँ पे बेक अर्थन कंडक्ट्स को यूज़ करके काफ़ी अच्छी ड्रेनेज सिस्टम उस टाइम बनी हुई थी। The streets had cover drain built with bricks, और जो भी ड्रेन्स होते हैं स्ट्रीट के साइड में तो उसे कवर किया गया था ब्रिक्स की हेल्प से। This shows great concern regarding public health. तो जैसे कि देखिए अगर हम देखेंगे जो खुली गटारें जो होती है, ड्रेनेज सिस्टम अगर अच्छी नहीं होगी तो पब्लिक हेल्थ जो है काफ़ी प्रॉब्लम्स वहाँ पे क्रिएट होते हैं। अगर पानी खुला है तो वहाँ पे इंसेक्ट होंगे, ऑर्गेनिज्म बढ़ जाते हैं, जिनके कारण जो है पूरी तरीके से जैसे कि मॉस्किटोज़ की अगर संख्या बढ़ती है तो उससे हमें प्रॉब्लम हो सकती है, लोग बीमार भी हो सकते हैं। तो उस टाइम ये चीज़ें देखी गई थी कि उन्होंने जो ड्रेनेज सिस्टम थी वो काफ़ी अच्छी बनाई थी और स्ट्रीट के ऊपर जो ड्रेन्स थे उनको भी काफ़ी अच्छे से कवर किया था। तो इससे हमें ये समझ में आता है कि वो लोग काफ़ी सोचते थे अपने पब्लिक हेल्थ के बारे में। The streets were broad and laid out in a grid pattern. तो स्ट्रीट काफ़ी ब्रॉड होते थे और उन पे ग्रिड पैटर्न हमें दिखता था। Houses were build in the rectangular blocks created by them, कि हाउसेज जो बनते थे वो रेक्टेंगुलर ब्लॉक्स से बनाए जाते थे। देखिए अगर आप पिक्चर देखोगे हड़प्पन सिविलाइजेशन वेल जो आपको यहाँ पे दिया है कि हाउसेस जो होते हैं, अभी देखिए पूरा नहीं दिखेगा हमें क्योंकि काफ़ी साल पुराना है, तो थोड़े से जो बचा हुआ रिमेंस है उनसे ही हमें समझ में आएगा कि इस तरीके के हर घर के लिए क्या बनती थी, वेल्स होती थी। नेक्स्ट हम देखेंगे can you tell me again आपको दिया है what problems regarding health and hygiene will arise if the drains are not covered. जैसे कि पहले हमने देखा कि ड्रेनेज सिस्टम प्रॉपर नहीं होगी, ड्रेन्स जो है अच्छे से कवर नहीं होंगे तो मॉस्किटोज बढ़ेंगे, बाकी के भी ऑर्गेनिज बढ़ेंगे, ऑर्गेनिजम्स बढ़ेंगे, जिसके कारण हमें हेल्थ रिलेटेड जो भी इश्यूज होते हैं, प्रॉब्लम्स होते हैं, डिसीजेस होते हैं, वो स्प्रेड हो सकते हैं। The towns were divided into two or more sections and each section, uh, section had separate fortification. हर एक टाउन को डिवाइड किया जाता था दो या फिर उससे ज़्यादा सेक्शन में और हर एक सेक्शन के लिए फोर्टिफिकेशन होता था। नेक्स्ट uh, आपको दिया है ट्राई this में cut a potato into half, carve out some letters और figures on the cut surfaces using a nail. आपको एक पोटैटो लेना है, उसको हाफ कट करना है, जो हाफ पार्ट आपने कट किया है उसमें कार्विंग मीन्स अगर आप नेल या फिर कोई भी ऐसी पॉइंटेड चीज़ लेते हो उससे आप लेटर कार्व करते हो उसके अंदर, तो या फिर कोई डिज़ाइन बना सकते हो। और बाद में उस पोटैटो को आपको इंक में या फिर कलर में प्रेस करना है और उसको फिर आप क्या करोगे, पेपर के ऊपर अगर प्रेस करोगे तो आपको क्या दिखेगा, ऑब्जर्व what happens कि जो भी डिज़ाइन आपने बनाया है या फिर लेटर को कार्व किया है पोटैटो के अंदर, तो वही डिज़ाइन वही लेटर आपको पेपर के ऊपर दिखाई देगा। तो ये क्यों दिया है आपको, सील्स एंड पॉट्स कि उस समय के लोग जो थे वो सील्स यूज़ करते थे, जो मोहर या फिर सिक्के होते हैं उनको यूज़ करते थे। The seals of the Harappan civilization were mainly square shape, कि उस टाइम कैसे होते थे स्क्वायर शेप, जैसे कि अगर हम बाद में देखेंगे तो वो राउंड शेप में हमें दिखाई देंगे, लेकिन उस टाइम के जो थे स्क्वायर शेप में थे। And made from a stone called steatite, जो स्टोन होता है एक स्पेशल स्टोन जिससे ये बने होते थे। These seals bear pictures of animals, और इन सील्स के ऊपर एनिमल्स बने होते थे। They include pictures of real animals like bulls, buffaloes, oxen, elephants, rhinos, tigers etcetera. और इमेजिनरी एनिमल्स जैसे कि यूनिकॉर्न होता है उसको भी कार्व किया जाता था। Human figures are also seen, human figures भी उसमें दिखती थी। This seals were use as a stamp, stamp के तौर पे उसे यूज़ किया जाता था। Earthen pots of various types and shapes have been found at the excavation. तो देखिए सील्स जो होती थी उस टाइम यहाँ पे हमें दी हुई है कि स्क्वायर शेप में होती थी, और इसमें अगर आप देखोगे तो एनिमल्स बने हुए हैं, उसके बाद अलग तरीके के डिज़ाइंस बने हुए हैं जो हमें इस सील्स के ऊपर दिखेंगे। नेक्स्ट हमें देखना है कि पॉट्स, उस टाइम जो पॉट्स बने होते थे उनके कुछ एग्जीक्यूशन में हमें कुछ पार्ट्स मिले जिसके अकॉर्डिंग हम कह सकते हैं कि उस टाइम किस तरीके के पॉट लोग यूज़ करते थे। Uh, उसके पहले हम देखेंगे यहाँ पे do this में आपको दिया है कि interview a person skill in making earthen pots to learn how they are made, कि जो अर्थन पॉट्स बनाते हैं ऐसे लोगों का आप इंटरव्यू ले सकते हो। तो कुछ क्वेश्चंस आपको उनके वो पूछने होंगे। What type of clay is use, किस तरीके के क्ले वो यूज़ करते हैं। Where do we get the clay, उन्हें क्ले कहाँ से मिलता है। And how much time is needed to make one pot, कि वन पॉट बनाने के लिए उन्हें कितना टाइम लगता है। There are red terracotta pots with patterns and designs in black color. The patterns include fish scales, interlocking circles, people, leaves, etc. देखिए आपको यहाँ पे पिक्चर दिए हुए हैं जिससे आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके के पॉट्स वो लोग यूज़ करते थे। कि देखिए इस तरीके के जिनके ऊपर फिश स्केल जो डिज़ाइन होता है उस तरीके का आपको बनाया बना हुआ दिखेगा। उसके बाद इंटरलॉकिंग सर्कल्स होते हैं, अलग अलग टाइप के जो डिज़ाइन है वो आपको यहाँ पे दिखेंगे। इस तरीके की कुछ बर्तन जो थे वो लोग क्या करते थे उस टाइम यूज़ करते थे। नेक्स्ट हम देखेंगे Visit a swimming tank in your locality. Observe how the water in the tank is changed. Compare a modern swimming tank to the Harappan bath. कि स्विमिंग पूल आपने देखा होगा तो आपको देखना है, ऑब्जर्व करना है कि किस तरीके से स्विमिंग पूल का जो पानी होता है वो चेंज किया जाता है या फिर उसको किस तरीके से क्लीन किया जाता है। और कंपेयर कर सकते हो कि आज के जो स्विमिंग टैंक है हमारे उससे हड़प्पन बाथ जो होते थे उसके साथ में हम कंपेयर कर सकते हैं। The Great Bath. A spacious bath has been discovered at Mohenjo-daro. The tank in the Great Bath was nearly 2.5 meter deep. तो मोहनजोदड़ो जो है वहाँ पे हमें कुछ रिमेन्स मिले हैं इस ग्रेट बाथ के, जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हो। तो ये कितना डीप है, 2.5 मीटर डीप है अंदर की तरफ। It was 12 metre long and 7 metre wide. तो इतना बड़ा है कि 12 मीटर्स लॉन्ग है एंड उसकी विड्थ जो है वो 7 मीटर है।
It was lined with baked bricks to prevent seepage of water. और ये किससे बना हुआ है? बेक ब्रिक्स से, जिसके कारण पानी सीप ना हो सके उससे, उसमें से इसके लिए। There were steps leading down to the tank. और यहाँ पे उतरने के लिए, अंदर जाने के लिए जो है आप देख सकते हो इस तरीके से क्या बने हुए हैं, स्टेप्स बने हुए हैं। There was also provision for drainaging, draining, cleaning and refilling the tank from time to time. तो जो स्विमिंग टैंक्स होते हैं तो उनको डेली क्या करना होता है, रिफिल करना होता है, पानी जो है हर बार चेंज करना होता है, और पानी निकालना है तो वहाँ पे ड्रेनिंग सिस्टम फिर से आएगा। तो ये सारी चीज़ें जो है वहाँ पे दिखती है। देखिए आपको पिक्चर भी दिया है the great bath at Mohenjodaro, तो आपको थोड़ा सा आइडिया आ जाएगा कि किस तरीके का वो बाथ है। नेक्स्ट हमें दिया है name the fruits and crops grown in your area, कि हम आपके एरिया में कौन से फ्रूट्स एंड क्रॉप्स ग्रो किए जाते हैं। What clothing do the people in your area use, आपके एरिया के लोग किस तरीके के कपड़े पहनते हैं। Write the names of the ornaments you know, ornaments means जो ज्वेलरी हम लोग पहनते हैं तो उनके नाम आपको लिखने हैं। तो जैसे कि लाइफस्टाइल किस तरीके का होता है, कौन से तरीके के कपड़े हम पहनते हैं, ज्वेलरी पहनते हैं, जैसे कि आज हम करते हैं तो उस टाइम के लोग किस तरीके से करते हैं, तो ये चीज़ें हम कंपेयर कर सकते हैं स्टडी करके। Life in the Harappa civilization, the Harappan people practice agriculture, कि उस टाइम के लोग भी एग्रीकल्चर करते थे, खेती करते थे। The excavation at Kalibangan provides evidence of a plough field, कि कुछ ऐसे क्या एविडेंस मिले हैं जिसके कारण, प्रूफ मिले हैं जिसके कारण हम कह सकते हैं कि उस टाइम के लोग जो है खेती करते थे। The people there were grew different crops mainly wheat and barley, कि उस समय जो लोग थे वो क्या ग्रो करते थे, mostly wheat and barley. In Rajasthan barley was grown on a large scale while in Gujarat it was ragi. तो राजस्थान में बार्ली उगाई जाती थी एंड गुजरात में रागी। पीस, सीसेम एंड लेंटिस जिसे हम मसूर कहते हैं were also cultivated. The Harappan people were also familiar with cotton, कि ये सारे चीज़ों के साथ साथ वो कॉटन को भी उगाते थे। The statue, the picture on the seal and the remains of cloth found in the excavation indicate that the Harappan people used to weave cloth. कि जो स्टैचूज बने हैं उनके ऊपर अगर कपड़े बने, इसका मतलब वो लोग खुद के लिए भी कपड़े उस तरीके के बनाते होंगे, या फिर जो रिमेन्स मिले क्लोथ के उससे भी हमें ये समझ में आता है कि उस टाइम के लोग कपड़े जो वीव करना होता है वो जानते थे, ये हमें समझ में आता है। The dress of both men and women consisted of knee length cloth and upper garment, कि उस टाइम के जो कपड़े होते थे उनके घुटनों तक आते थे, इस तरीके से कपड़े वो लोग पहना करते थे। नेक्स्ट आपको दिया है ऑर्नामेंट्स इन हड़प्पन सिविलाइजेशन, के कुछ इस तरीके के गहने जो है, ज्वेलरी जो है लोग उस टाइम पहनते थे। Many types of ornaments have been found in excavation, तो ऐसे कई सारे टाइप के ऑर्नामेंट्स मिले हैं एक्सकेवेशन में।
They are made of gold, copper, precious stones as also shell, cowries, seeds and etcetera. तो ये सारी चीज़ें यूज़ करके ये सारी, अ, क्या है ऑर्नामेंट्स बने थे। Men and women both use multi strand necklace, rings, armlets and waist band. तो मेन एंड वुमेन दोनों भी उस टाइम क्या करते थे, इस तरीके के ऑर्नामेंट या फिर ज्वेलरी पहना करते थे। Women wore bangles right up to their upper arm. तो वुमेन क्या करती थी, बैंगल अपर आर्म के यहाँ तक क्या करते थे, बैंगल्स पहना करते थे। A statue found at a Harappan site present an excellent specimen of their art. कि जो स्टैट्यूज मिले उस टाइम के, तो उससे हमें ये भी पता चलेगा कि वो लोग इस तरीके का आर्ट भी जानते थे। It shows the man's facial features very clearly. तो उस टाइम के जो स्टैचूज बने थे तो लोगों ने क्या किया होगा कि उ-, उस समय के जो लोग थे उनके जैसे ही फेशियल फीचर्स बने थे, तो थोड़ा सा आइडिया हमें लग जाता है कि उस टाइम के लोग किस तरीके के दिखते होंगे या फिर फेशियल फीचर्स किस तरीके के होंगे। A cloak with a beautiful trefoil pattern is drape across his shoulder. कि अगर आप यहाँ पे देखोगे पिक्चर में तो आपको समझ में आएगा कुछ इस तरीके का वो क्या था, आर्ट हमें दिखाई देगा। Visit a grocery shop nearby, from where does the shopkeeper buy the items in his shop, list the item. कि कोई ग्रोसरी शॉप है तो आप वहाँ पे जाके शॉपकीपर से पूछ सकते हो कि वो किस तरीके से ये सारी चीज़ें खरीद के लाते हैं, कहाँ से लाते हैं, आप लिस्ट बना सकते हो। तो इससे क्या जुड़ा हुआ है कि ट्रेड, जैसे कि आज अगर हम किसी शॉपकीपर के पास जाएंगे तो हमें समझ में आएगा कि ट्रेड, व्यापार किस तरीके से किया जाता है। तो यहाँ पर ये दिया है कि हड़प्पन सिविलाइजेशन के लोग अपना व्यापार किस तरीके से करते थे। The Harappan people carried on trade within India as well as within countries outside. कि हड़प्पन पीपल अपने इंडिया में तो क-, व्यापार करते ही थे, लेकिन उसके बाहर भी करते थे। The Indus Valley was known from its high quality cotton. कि इंडस वैली, देखिए वहाँ पे पानी अच्छा था, ज़मीन अच्छी थी, तो इसके कारण हाई क्वालिटी कॉटन वहाँ पे ग्रो होता था। This cotton was exported to other region like West Asia, Southern Europe and Egypt. तो इन लोगों को एक्सपोर्ट किया जाता था cotton. Cotton cloth too was exported. Cotton के बने हुए क्लोथ को भी एक्सपोर्ट किया जाता था। The traders of the Harappan civilization provided muslin cloth to Egypt. तो हड़प्पन सिविलाइजेशन के लोग जो है मसलिन क्लोथ जो होता है एक टाइप का, तो उसे इजिप्ट को क्या करते थे, एक्सपोर्ट करते थे। Silver, zinc, gemstones, rubies, deodar wood were some of the items that were imported from Kashmir, South India, Iran, Afghanistan and Balochistan. तो इस तरीके से जो है ये सारी चीज़ें वहाँ से उन प्रदेश से क्या किया जाता था, इंपोर्ट मीन्स उनके लिए वो लोग लेके आते थे। Trade was carried on both by land routes and sea routes. Land, land routes जो होते हैं उनको भी यूज़ किया जाता था, ज़मीन से जाने वाले रूट्स और समुद्र में जाने वाले रूट्स को भी यूज़ किया जाता था। Some of the excavated seals bear pictures of ship. तो कुछ ऐसे सील्स मिले हैं कि जिसके ऊपर शिप्स भी बने हुए हैं, इसका मतलब वो लोग समुद्री रास्ते को भी यूज़ करते थे, शिप्स को भी यूज़ करते थे। A huge dockyard has been discovered at Lothal. The trade of the Harappan civilization was carried on along the coast line of the Arabian Sea. तो हमें अगर हम देखेंगे ये जो व्यापार उनका होता था हड़प्पन सिविलाइजेशन का, ये मोस्टली कहाँ पे दिखेगा, अरेबियन सी के कोस्ट लाइन में दिखेगा।
नेक्स्ट हम देखेंगे an artist visualization of the dockyard at Lothal reconstructed with the help of the remains, कि जो रिमेन्स वहाँ पे मिले हैं उनको ही थोड़ा सा रिकंस्ट्रक्ट करके विजुलाइज किया गया है कि कुछ इस तरीके का वो दिखता होगा। Reasons for decline of the Harappan civilization, की हड़प्पा सिविलाइजेशन किस तरीके से डिक्लाइन हुआ या फिर क्यों हुआ उसके रीज़न हम देखेंगे। Frequent floods, invasion by foreign tribes, decline in trade were some of the reasons for the decline of the Harappan civilization. की कुछ रीजंस है कि फ्लड होने के कारण, बाढ़ आने के कारण पूरे शहर जो है पानी के नीचे चले गए, या फिर फॉरेन ट्राइब्स का इन्वेजन हो, या फिर ट्रेड का डिक्लाइन होना हो, ये सारे रीज़न है कहीं ना कहीं हड़प्पन सिविलाइजेशन के नष्ट होने के। Some reason became arid due to weakening of monsoon, drying up the river basins, earthquakes, changes in sea level etcetera. तो ये कुछ नेचुरल चीज़ें भी है जिसके कारण जो है हड़प्पन सिविलाइजेशन डिक्लाइन हुआ था। People migrated to other places leading to the decline of cities, कि लोग जो है माइग्रेट, माइग्रेट करने लगे थे एक जगह से दूसरी जगह पे, जिसके कारण सिटीज़ डिक्लाइन होने लगी थी। The Harappan civilization was a prosperous and flourishing urban civilization. It laid the foundation of the Indian civilization. तो इसको इंडियन सिविलाइजेशन का फाउंडेशन भी माना जाता है। तो देखिए स्टूडेंट, इस पूरे लेसन में हमें समझ में आया कि हड़प्पन सिविलाइजेशन कहाँ पे ग्रो हुआ था, किस तरीके से ग्रो हुआ था, या फिर उनकी लाइफस्टाइल कैसी थी, क्या-क्या चीज़ें वो किस तरीके से यूज़ करते थे, ये भी हमने देख लिया, और किस तरीके से हड़प्पन सिविलाइजेशन डिक्लाइन हुआ ये भी हमने देखा है। तो स्टूडेंट, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए।